नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। Jammu Kashmir में क्या होने वाला है, आखिरकार क्यों एटीएम पे, पेट्रोल पंप पे इतनी लाइन लग रही है, अफरा तफरी का माहौल है। उधर सरकार ने एडवाइजरी जारी करके अमरनाथ यात्रा बीच में रोक दी है, पर्यटकों को वापस निकलने को कहा है, अमरनाथ यात्रियों से भी घाटी छोड़ने को कहा है। कुछ तो है जिसकी वजह से इतनी अफरा तफरी हो रही है। वहाँ उधर जो Jammu Kashmir के जो क्षेत्रीय दल हैं, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस हो चाहे पीडीपी हो, वो अलग राग अलाप रहे हैं और उनका कहना ये है कि सरकार के इस कवायद से जो है बहुत ज़्यादा लोग डरे हुए हैं। आ, राशन के लिए लोग लाइन लगा रहे हैं कि तीन चार महीने के लिए जल्दी से जल्दी सामान इकट्ठा कर लें। क्या हो सकता है? दो चीज़ों की बात हो रही है कि क्या आर्टिकल जो 35 ए है उसको ख़त्म करने की तैयारी है, आ, उस, उसी में बात ये भी हो रही है कि आर्टिकल जो 370 है उसको ख़त्म करने की तैयारी है, जो कि Jammu Kashmir को स्पेशल स्टेटस देता है। तो जहाँ तक लग रहा है कि ये जो दोनों आर्टिकल्स की बात है, चूँकि 370 के लिए तो संवैधानिक संशोधन की ज़रूरत होगी, लेकिन जो आर्टिकल 35 ए है उसके लिए किसी संवैधानिक संशोधन की ज़रूरत नहीं है। 14 मई उन्नीस सौ चौवन को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रशासनिक आदेश से ये जोड़ा गया था और उसमें ये क्राइटेरिया बनाया गया था कि उस तारीख से पहले जो, जो Jammu Kashmir का अस्थायी निवासी है वही अस्थायी निवासी माना जाएगा, यानी कि जो तब तक Jammu Kashmir में पहुंच चुका था, और उसी को संपत्ति और नौकरी का अधिकार होगा। ये, ये वो प्रोविज़न करता है। तो एक प्रशासनिक आदेश से ही आर्टिकल 35 ए हट जाना है, प्रशासनिक आदेश से ही जुड़ा था और प्रशासनिक आदेश से ही हट जाना है। लेकिन क्या सरकार इसको हटाने की जोखिम लेगी? तो मैं आपको एक बात बता दूं कि अभी इसके चांसेस थोड़ा कम है, क्योंकि इसको ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है और सरकार चाहेगी कि सुप्रीम कोर्ट से ये आदेश पारित हो कि हाँ ये असंवैधानिक है, तो उसे डिसीजन लेने में आसानी हो जाएगी। ठीक उसी तरह से जैसे कि तीन तलाक के मामले में जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि ये गलत है, ये गैर कानूनी है, उसके बाद से मोदी सरकार ने उसको लेकर के कानून बनाया। यानी कि सरकार चाहेगी कि ये सुप्रीम कोर्ट से इसको डिसाइड पहले होने दिया जाए। फिर और क्या मसला हो सकता है? दूसरा मसला ये है कि अक्टूबर नवंबर में वहाँ बर्फबारी से पहले सरकार चाहती है कि Jammu Kashmir में विधानसभा का चुनाव हो जाए, वहाँ पे डिलिमिटेशन होना है और सीटों का समीकरण कुछ इस तरह से बनाए जाने की तैयारी है ताकि जो घाटी का अभी तक वर्चस्व रहता है उसकी जगह पे जम्मू और जो लद्दाख है उसका किसी तरह से वर्चस्व बने। दूसरी संभावना ये है जिसकी संभावना ज़्यादा लग रही है। तीसरी बात ये आ रही है कि इससे भी ज़्यादा जो संवेदनशील बात है या जो खतरे की बात है कि जो मसूद अजहर है, जिसके बारे में अलग-अलग तरह की बातें की जा रही है, जो पुलवामा अटैक का मास्टरमाइंड माना जाता है, कुछ लोग कहते हैं कि वो मर चुका है, कुछ लोग कहते हैं कि बेशक उसको टेररिस्ट, ग्लोबल टेररिस्ट घोषित कर दिया गया, लेकिन पाकिस्तान सरकार उसे संरक्षण दे रही है और उसका जो भाई है, जो कंधार हाईजैकिंग का मास्टरमाइंड है, आ, उसका नाम है इब्राहिम अजहर, वो मुजफ्फराबाद में देखा गया है और वो जो है घुसपैठ करना चाहता है। एक बार वो मार्च अप्रैल में अटेम्प्ट ले चुका है और जिसे हमारे सुरक्षा बलों ने नाकाम कर दिया था। और अभी हाल के दिनों में जो पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर का उल्लंघन हो रहा है, ये माना जा रहा है कि आतंकवादियों की घुसपैठ कराने की वो कवायद है। और घाटी में लगभग कह रहे हैं कि पौने तीन सौ के आसपास आतंकवादी इस समय हैं, उसमें से 115 विदेशी आतंकी बताए जा रहे हैं और बाकी जो स्थानीय हैं तो वो किसी बड़ी गड़बड़ी को अंजाम देना चाहते हैं। तो दो वजह ये बात समझ में आ रही है। आ, आ, एक इब्राहिम की जो बात है उसके बारे में और बता दें कि हुआ क्या था कि पिछले साल यानी कि 2018 में आ, उसका जो बेटा था वो मारा गया था सुरक्षा बलों के हाथे, आ, और उसका जो इब्राहिम के बेटे को 2018 में अक्टूबर 18 में मारा, मारा था सुरक्षा बलों ने। और उसी दौरान यानी ठीक एक साल पहले मसूद अजहर के जो साला है अब्दुल रशीद के बेटे तलहा रशीद, उसको भी सुरक्षा बलों ने मार गिराया था। तो जो इब्राहिम अजहर है वो उसका बदला लेना चाहता है अपने बेटे उस्मान हैदर का, और वो चाहता है कि वो भी जो है कश्मीर के नाम पे लड़ते हुए सेना के हाथों मारा जाए। तो उसकी प्लानिंग थोड़ी बड़ी है। तो ये, ये भी एक कारण माना जा रहा है कि क्या ऐसा कुछ सरकार और इंटेलिजेंस के पास इनपुट है जिसकी वजह से ऐसा किया गया। दस हज़ार पैरामिलिट्री फोर्स का बढ़ाना, वहाँ पे गृह मंत्री अमित शाह और एनएसए जो है अजीत डोभाल का जाना, उसके बाद इस तरह की तैयारी, यही इसके दो तीन कारण गिनाए जा रहे हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा थर्टी फाइव ए को लेकर के बातें हो रही हैं, उसमें उतनी बात दम नज़र नहीं आ रही है कि इतनी जल्दीबाजी में सरकार कोई कदम उठाएगी। सरकार यदि कोई कदम भी उठाएगी तो कम से कम Jammu Kashmir विधानसभा का चुनाव हो जाने के बाद। इसको थोड़ा सा बल और तब मिला कि उधर से आतंकवादियों का ज़्यादा प्रेशर है। जब पाकिस्तान में बनी बारूदी सुरंग और अमेरिकी स्नाइपर राइफल जो मिले उससे भी बल मिला। लेकिन क्या सिर्फ इतने से सरकार जो है इतना बड़ा डिसीजन ले सकती है कि बीच में अमरनाथ यात्रा रोक दी जाए, हालांकि ये जानते हुए कि ऐसा करने से अफरा तफरी भी मचेगी और सरकार की कहीं ना कहीं बदनामी भी होगी कि वो सुरक्षित अमरनाथ यात्रा नहीं करा पा रही है। है तो कुछ गंभीर मसला, लेकिन जो संभावनाएं दिख रही है वो यही दोनों तीनों संभावनाएं हैं। पैंतीस ए का मसला इतनी जल्दीबाजी में नहीं होगा। ये भी कहा जा रहा है कि जो इंडिपेंडेंस का प्रोग्राम होना है पंद्रह अगस्त को, उसमें सरकार कोई बड़ा ऐलान कर सकती है Jammu Kashmir को लेकर, उसकी तैयारी की जा रही है। देखते हैं क्या हो सकता है। जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।